अमेज़न फ्लिपकार्ट पे पाँच हज़ार के बजट में कोई बिल्ड नहीं मिलेगा आपको। बट हमें तो पाँच हज़ार के बजट में एक डिसेंट बिल्ड बनाना है। उससे पहले आठ हज़ार के बजट में आपको ये सारे बिल्ड आपको देखने को मिल जाते हैं, जिसमें बेसिकली आपको आई थ्री थर्ड जनरेशन मिलेगी, एक सौ अट्ठाईस जीबी की एस एस डी देखने को मिलेगी, आठ जीबी रैम होगी और आपकी बेसिक बिल्ड होगी। और ये सारे रिफर्बिश्ड मॉडल है। और मैं बोलूंगा आप बिल्कुल brand new PC, new motherboard, new RAM और पांच हजार रुपए में बना सकते हो। यकीन नहीं हो रहा ना? Let's build it. सबसे पहले आपको प्रोसेसर देखना है। देखो आई थ्री का थर्ड जनरेशन कंसीडर करना या फिर बजट आपके पास ज्यादा है आई फाइव का थर्ड जनरेशन, आई सेवन का थर्ड जनरेशन भी कंसीडर कर सकते हो। तो सबसे पहले प्रोसेसर चूज करो। आई थ्री का थर्ड जनरेशन कंसीडर कर सकते हो, आपको ऑफलाइन में पांच सौ रुपए में बहुत आराम से मिल जाएगा। इवन ऑनलाइन लिस्टेड है पांच सौ रुपए में, तो ऑफलाइन तो आराम से मिल जाएगा और उसमें आपको फैन वगैरह भी मिल जाता है साथ में। मेरा सजेशन यही होगा, आप ऑफलाइन परचेज करो तो शायद आपके पैसे और ज्यादा बच जाएंगे। अदरवाइज बजट अच्छा है, थोड़ा सा बढ़ा सकते हो, आई फाइव का थर्ड जनरेशन, आई सेवन का थर्ड जनरेशन भी कंसीडर कर सकते हो। नेक्स्ट चीज है कंपेटेबल मदरबोर्ड। अभी सेकंड थर्ड जनरेशन के साथ कंसिस्टेंट का D D R three motherboard बहुत अच्छे से कंपेटेबल है और अच्छे से काम करता है, आपको आराम से सत्रह सौ के बजट में मिल जाएगा। Second and third generation I five, I seven, I three सबको सपोर्ट करता है ये मदरबोर्ड। अदरवाइज जेब्रोनिक्स का एच सिक्सटी वन को भी कंसीडर कर सकते हो, डिट्टो सेम टू सेम है, कोई मेजर डिफरेंस नहीं है। जो भी आपको बेस्ट ऑफर में मिल जाए उसको कंसीडर कर लो। जो नेक्स्ट कंपोनेंट है वो है D D R three RAM. अभी ये motherboard D D R three RAM को सपोर्ट करता है, not D D R four. Ant sport की सिक्स नाइनटी नियो आपको आठ सौ नौ रुपए में अवेलेबल है। इवन सिमट्रॉनिक की भी आप कंसीडर कर सकते हो आठ सौ पचास रुपए में, और कंसिस्टेंट भी आठ सौ रुपए में अवेलेबल है। कोई भी कंसीडर कर लो, तीनों में से तीनों ही बेस्ट है और बहुत अच्छा परफॉर्मेंस देंगी। एट जीबी से आप शुरुआत करो, जब आप आठ सौ रुपए और अफोर्ड कर सको तो सोलह जीबी रैम तो जरूर लगा लेना, क्योंकि क्या होता है ना, ओवर द पीरियड जब ऐप इंस्टॉल करते रहते हो ना तो वो आपकी मेमोरी दिखाती रहती है और ऐप हैवी हो जाती है। तो शुरुआत में जितना मक्खन चल रहा होता है ना, बाद में उतना मक्खन नहीं चलेगा, इस चीज को ध्यान रखना। और नेक्स्ट इंपॉर्टेंट कंपोनेंट है वो है M point two N V M E S S D. देखो बजट हमारा पांच हजार के आसपास है, एक सौ अट्ठाईस एम बी का ही स्टोरेज मिलेगा इस बजट में। बट अगेन अगर आपके पास पुरानी कोई एच डी डी लगी है तो उसको भी इनबिल्ड कर सकते हो। हम चूज कर रहे हैं जेब्रोनिक्स का एम एन थर्टीन, जो कि एक सौ अट्ठाईस जीबी एस एस डी है और एक हजार रुपए में अवेलेबल है। एंट स्पोर्ट सिक्स नाइन नियो भी इस बजट में मिल जाता है और silicon power P thirty four A sixty भी मिल जाता है एक सौ अट्ठाईस जीबी में। और सभी की रीड एंड राइट स्पीड बहुत अच्छी है, approximately sixteen hundred M B P S. Next and last component है S M P S and cabinet. देखो ऑनलाइन मत परचेज करना, बहुत महंगा पड़ेगा। बाहर जाओ मार्केट में सात सौ से आठ सौ रुपए में बहुत अच्छी मेटेलिक बिल्ड के साथ कैबिनेट मिल जाएगी विद एस एम पी एस, और जो कि बहुत अच्छे से काम करेगी। सो नौ सौ रुपए बजट मान लिया कैबिनेट के लिए विद एस एम पी एस। अब एक बार दोबारा कैलकुलेट कर लो, हमने पांच सौ रुपए है प्रोसेसर के लिए, सत्रह सौ रुपए है मदरबोर्ड के लिए, आठ सौ रुपए है D D R three RAM के लिए और ग्यारह सौ रुपए में मिल जाएगी एक सौ अट्ठाईस जीबी की एस एस डी और नौ सौ रुपए में आपको कैबिनेट प्लस एस एम पी एस आराम से देखने को मिल जाएगी, जो हमारा बजट होता है चार हजार नौ सौ सत्तानवे रुपए में। सो हमारा बिल्ड प्रिपेयर हो जाता है अंडर फाइव थाउजेंड में। और ये सेम बिल्ड आप किसी भी शॉप पे आराम से बनवा सकते हो विदाउट एनी कंफ्यूजन। कुछ कंपोनेंट आपको ऑनलाइन ही परचेज करने पड़ेंगे बेस्ट बाय के लिए, जैसे रैम हो गया, एस एस डी।
हो गई। Otherwise most of the component आप मार्केट से खरीद के आराम से बिल्ड कर सकते हो। और रिफर्बिश परचेज करने की कोशिश करोगे सेम बिल्ड के साथ, वो आपको कॉस्ट करेगा सात से आठ हजार रुपए। तो आपको इतने क्यों ही पे करने हैं। और ये बिल्ड आप जितने भी जेनरिक टास्क है ना वो आराम से करा देगा। और आठ जीबी रैम जब इसमें ऐड और कर लोगे तो ये और ज्यादा फास्टर आपका परफॉर्मेंस देगा। फिर भी कोई कंफ्यूजन हो प्लीज कॉमेंट।